नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके चैनल ssc exam warrior में। दोस्तों SSC GD constable में रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन चला हुआ है। इसमें कैंडिडेट को किस तरीके से बताया जाएगा कि वो कैंडिडेट फिट हैं या किस तरीके से बताया जाएगा कि आप लोग अनफिट हैं, तो उसका देखिए एक प्रूफ मैं आप लोगों के सामने लाया हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक फॉर्म है जो कांस्टेबल जीडी के रिगार्डिंग है। देखिए फिट और अनफिट का दोनों का एक ही सर्टिफिकेट होता है, सिर्फ फिट जो फिट होगा उस पर फिट लिखा होगा और जो अनफिट होगा उस पर अनफिट के अंदर रीज़न लिखा होगा किस कारण से अनफिट किया गया है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को एक फॉर्म दिखा रहा हूँ, ये है अनफिट का, फिट का भी आप लोग को दिखाऊंगा, साथ में रीमेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में बताऊंगा कि कितने कैंडिडेट क्वालिफाइड हैं, कितने डिस्क्वालीफाइड हो रहे हैं और किस तरीके से रीमेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पर रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन की रिपोर्ट है, इस तरीके से आप लोगों का लिखा होगा, फॉर्म नंबर फोर होता है। नीचे आएंगे तो नीचे देखिए यहाँ पर आप लोग का नाम होगा, रोल नंबर होगा, जेंडर होगा और फादर नेम होगा। इस चार आइडेंटिटीज़ के आप लोगों का पता चलेगा कि आप लोग कौन से कैंडिडेट हैं। नीचे देखिए आप लोग का ये इस तरीके से लिखा हुआ है किस रीजन में इनको दिया गया था री मेडिकल एग्जामिनेशन और रीज़न फॉर मेडिकल अनफिटनेस यहाँ पर इनका बताया गया है। बोल एक्स I C D eight M M इनका दिया गया है, तो ये आप लोग का लेग के ऊपर दिया गया है दो आठ एम एम का झुकाव के कारण। यहाँ पर देखिए दोस्तों डिटेल्स बताई गई है ब्रीफली क्यों इनको अनफिट किया गया है, किस पॉइंट में इनको अनफिट किया गया है, ये सब यहाँ पर लिखा हुआ है। नीचे देखिए आप लोगों की फाइनल ओपिनियन लिखा हुआ है, जिसके अंदर फिट का जो ओपिनियन है उसको इन्होंने ब्लैंक छोड़ा है और अनफिट के ओपिनियन पर इन्होंने लिखा है, तो मतलब ये अनफिट है और उसका रीज़न यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर दिया है कैंडिडेट ने, माफ़ कीजिएगा डॉक्टर ने। यहाँ पर देखिए मेडिकल ऑफिसर्स होते हैं, उनके सिग्नेचर्स हैं। यहाँ पर आप लोगों को मेडिकल ऑफिसर्स के सिग्नेचर मिल जाएंगे। तीन मेडिकल ऑफिसर्स हैं और तीनों की मोहर और सिग्नेचर्स आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएंगे। नाम आप लोग देख सकते हैं, तीनों मेडिकल ऑफिसर्स के नाम क्लियरली उनकी स्टैम्प में मेंशन है। तो इस तरीके से रीमेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जा रहा है। इनका साइन लिया जाएगा, इनसे आप लोगों का फिंगरप्रिंट लिया जाएगा और इनको ये अनफिट का सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा। एक सर्टिफिकेट अपने पास रख लिया जाएगा। रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन का एक आप लोगों का पॉइंट होता है कि आप लोग अगर अनफिट हो या फिट हो, आप लोग को सर्टिफिकेट ज़रूर दिया जाता है। आप लोग फिट पाए जाते हैं तो भी सर्टिफिकेट दिया जाता है, अनफिट पाए जाते हैं तो भी सर्टिफिकेट दिया जाता है। लेकिन आप लोग जब डिटेल्स मेडिकल एग्जामिनेशन देने गए होंगे तब आप लोगों को किसी इसी तरीके का फिट का सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता, सिर्फ आप लोग अनफिट होते हैं तो आप लोग को रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए फॉर्म दिया जाता है। तो ये आप लोग का अंतर पाया जाता है रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन और आप लोग का डिटेल्स मेडिकल एग्जामिनेशन में। नेक्स्ट आप लोग का फॉर्म, एक और फॉर्म है मेरे पास, वो आप लोग को मेंशन करा देता हूँ। ये देखिए रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन की रिपोर्ट है, रोल नंबर देख सकते हैं, नाम मैंने हाइड कर रखा है, रोल नंबर, नाम और फादर नेम आइडेंटिटी को लेकर। बाकी नीचे आएंगे तो नीचे आप लोग का इनका ओपिनियन देखिए, अनफिट में कोई ओपिनियन नहीं है, फिट में ओपिनियन है, यानी कि ये कैंडिडेट फिट है और यहाँ पर इनका ओपिनियन लिखा गया है। काफ़ी ब्लर इमेज है, आप लोग को दूसरी इमेज दिखा देता हूँ फिट कैंडिडेट की, अगर दूसरी इमेज मेरे पास है तो वो आप लोग को शो करा देता हूँ। ये आप लोग के सेम कैंडिडेट हैं जिनका अनफिट का था।
नेक्स्ट पे जाते हैं तो नेक्स्ट देखिए, हाँ देखिए दोस्तों, ये आप लोग का फिट का रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन के अपील का एक फॉर्म और मिल गया। यहाँ पर देख सकते हैं रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन की रिपोर्ट है, कैंडिडेट का नाम है, साथ में यहाँ पर इनका रोल नंबर मेंशन है, नेम मेंशन है, फादर नेम मेंशन है। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर इनका रिव्यू मेडिकल के अनफिट में नील लिखा हुआ है, यानी जिस तरीके से रिव्यू मेडिकल में अनफिट में कुछ अगर मेंशन किया गया है तो वो अनफिट है, नील लिखा गया है यानी वो फिट है। फिट के ओपिनियन में देखिए दोस्तों, ओपिनियन के अंदर फिट के ओपिनियन में इनको फिट लिखा गया है और इसको ब्लैंक छोड़ा गया है, यानी ये फिट कैंडिडेट है। और यहाँ पर इनका जो है किस पॉइंट में दिया गया था, किस कारण से फिट किया गया था, ये सब मेंशन है। दोस्तों जो रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जा रहा है, मैक्सिमम इसमें चांसेस आप लोगों के फिट कैंडिडेट के चांसेस ज़्यादा बन रहे हैं। जिस भी कैंडिडेट का माइनर प्रॉब्लम है उसको भी फिट किया जा रहा है। सारी रिपोर्ट हमारे सामने है, रिपोर्ट आप लोग को मैं आप लोग को मेंशन कर चुका हूँ प्रीवियस वीडियो में, वो जाकर जरूर देख लीजिएगा। उस वीडियो में मैंने आप लोगों को सभी सेंटर्स की डिटेल्स वीडियोज़ अपडेट बताई है, किस सेंटर से कितने कैंडिडेट क्वालिफाई हैं। तो मैक्सिमम सेंटर्स की मैं आप लोग को रिपोर्ट दे चुका हूँ। बाकी सेंटर बचेंगे तो उसकी रिपोर्ट मैं आप लोग को देता रहूँगा। नेक्स्ट 10 नवंबर तक आप लोगों की रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, तो जैसे मेरे पास अपडेट आएगी आप लोग को रेगुलर अपडेट मिलती रहेगी। और ये आप लोग का फिट और अनफिट का सर्टिफिकेट है जो आप लोग को प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो इसमें भी आप लोग के डाउट थे तो आप लोग को पता चलेगा कौन कौन से आप लोग को फिट और अनफिट के सर्टिफिकेट दिए जा रहे हैं। तो बाकी दोस्तों आप लोगों को इस तरीके की अपडेट मिलती रहेंगी हमारी नेक्स्ट वीडियोज़ में। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अपडेट के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।